हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। देखिए दोस्तों, आज हम ये गेहूं की बोरी का यूज़ करेंगे और पहले भी मैंने इसका यूज़ किया है और अब फिर से मैं बचे हुए पार्ट का करूंगी। तो यहाँ पे 16 इंचेस पे हमें कर देना है मार्क। इस तरीके से हमें 16 इंचेस पे मार्क करना है और आपको जितनी भी चौड़ाई लेनी है उस हिसाब से आप बड़ा कर सकते हैं। जैसे मैंने 16 इंचेस पे ऐसे मार्क किया है ना, फिर मैंने यहाँ से 13 इंचेस का नाप लिया है। तो हमें ऐसे दो पार्ट निकालने हैं 16 बाय 13 इंचेस का। देखिए ये बहुत ही बड़ा सा ट्रैवल बैग या लंच बैग या कुछ पिकनिक के लिए जाना है और ले जाना है तो ये बहुत ही यूज़फुल है। इस तरीके का बड़ा सा बनेगा। तो सबसे पहले मैंने ये दो पार्ट कट कर लिया और इसमें हमें बहुत मेहनत नहीं लगती है, बहुत ही झटपट बन जाता है, सिंपल और आसान तरीका है। तो सबसे पहले मैंने इसे फोल्ड किया है और यहाँ से थोड़ा सा राउंड शेप दिया है। आपको जितना भी राउंड शेप देना है उस हिसाब से दे सकते हैं, इससे छोटा भी दे सकते हैं और ये आपको और भी राउंड शेप देना है तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने कट कर लिया है और इसी के नाप से हमें दूसरा पार्ट कट करना है। तो यहाँ पे हमने दूसरे पार्ट को भी वही नाप से कट कर लिया और यहाँ पे मैंने कपड़ा कट कर लिया है। और कपड़े में आपको अगर नया कपड़ा नहीं लगाना तो आप यहाँ पे कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकती हैं पुराना। और देखिए यहाँ पे स्टिच करके जोड़ लिया है और यहाँ पे हमें थर्टीन बाय सिक्स इंचज़ के ऐसे दो स्ट्रिप लेने हैं जिसे हमें फोल्ड करना है। देखिए ऐसे हमें फोल्ड करना है दोनों साइड से, फिर एक बार फोल्ड कर लीजिए और दोनों साइड में स्टिच कर लीजिए। तो यहाँ पे हमारे हैंगर रेडी हो गए हैं और इसे हमें ऐसे फोल्ड करके इसका सेंटर पॉइंट निकालना है। यहाँ पे सेंटर पे हमें मार्क कर देना है और फिर हमें देखिए यहाँ पे ऐसे मार्क करना है। थ्री इंचेस पे दोनों साइड मार्क कर लीजिए और हैंगर को इस तरीके से अटैच कर लीजिए। अब ये बड़ा सा बॉर्डर लेना है, सेवन इंचेस यहाँ से लेना है और इसकी ये देखिए ये डबल है, सिक्सटीन पॉइंट फाइव इंचेस है ये और ये डबल है तो हमें सिक्सटीन पॉइंट फाइव का डबल कर लेना है। और यहाँ पे मैंने बॉर्डर में सेंटर में मार्क किया है और यहाँ पे ये जो बैक का पार्ट है उसमें भी सेंटर में मार्क किया है और दोनों को हमें मार्क को मिलाना है और फिर यहाँ तक आपको स्टिच करना है और ऊपर की ओर थोड़ा सा खुला रखना है। देखिए यहाँ पे दोनों साइड हमने थोड़ा सा खुला रख लिया है। उसके बाद हमें ऐसा बॉर्डर लेना है। यहाँ पे देखिए पहले मैंने यूज़ की थी तो बोरी फिनिश हो गई थी तो यहाँ पे मैंने नॉन वन लगाया है। सेवन बाय एटीन इंचज़ का ये पार्ट हमने ले लिया। इसे सेंटर में से कट कर लीजिए और एटीन इंचज़ की जिप को कट कर ले और यहाँ पे आपको अटैच करनी है।
यहाँ पे देखिए जिप को ऐसे उल्टा रख लीजिए और सीधा स्टिच कर लें। स्टिच करने के बाद हम कर देंगे यहाँ पे प्रेस स्टिच। प्रेस स्टिच यहाँ पे हो जाएगी। उसके बाद जो दूसरा पार्ट है उसे आपको जिप के दूसरी साइड अटैच करना है। ऐसे देखिए इस तरीके से रखना है उल्टा और सीधी स्टिच करनी है। स्टिच करने के बाद आप यहाँ पे प्रेस स्टिच कर दीजिए और जिप के अंदर रनर को डाल दीजिए। अब क्या करना है, ये जो हमने खुला छोड़ा था उसे और ये जिप वाला पार्ट को जोड़ लीजिए स्टिच करके। अब स्टिच करने के बाद आप यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लें। तो ये स्टिच हो गई है। अब हम ये दूसरी साइड का पार्ट जोड़ लेंगे। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा खुला है, वहाँ पे भी हम स्टिच कर लेंगे। तो ये हमारा एक पार्ट बैग का जुड़ चुका है। अब बारी है दूसरे पार्ट की, इसका भी हम सेंटर में मार्क कर लेंगे। आप मार्क भी कर सकते हैं और ऐसे नोचिस भी लगा सकते हैं। और ये बॉर्डर में हमने पहले मार्क किया था तो वो और हमने जो नोचिस लगाया है उसे ऐसे पकड़ लीजिए और फिर पूरे राउंड में स्टिच कर लें। तो देखिए बहुत ही आसानी से झटपट से ये ट्रैवल बैग रेडी हो गया। इसमें आप ब्लैंकेट कवर भी रख सकते हैं और कहीं पिकनिक पे जा रहे हो तो इसमें जो खाने का सामान रख रखते हैं वो बाहर लीकेज होगा तो भी बिगड़ेगा नहीं कपड़ा और बहुत अच्छे से वॉश हो जाएगा। तो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।